Hey guys, welcome to India Digital Touch. मेरा नाम है देवाशीष और Xiaomi ने जिस तरह से प्रॉमिस किया था कि MIUI 11 का जो पहला फेज़ है वो 22 अक्टूबर से स्टार्ट होगा और आज से यहाँ पे MIUI 11 का जो फाइनली जो स्टेबल वर्जन है वो Redmi K20 के लिए रोल आउट होना स्टार्ट हो गया है। साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो सात सौ छियासठ एम बी साइज़ है इसका अपडेट का। और वर्जन की अगर मैं बात करूँ तो MIUI 11.0.2.0 PFJINXM, ये अभी भी पाई पर ही बेस्ड है। इसमें आप लोग को एंड्रॉयड 10 वाला जो अपडेट है वो फिलहाल आप लोग को इस अपडेट में फ़िलहाल Redmi K20 users के लिए नहीं मिला है। और किस किस फ़ोन में कब तक आएगा इसके रिगार्डिंग मैं पहले भी एक वीडियो बना कर रखा हूँ, जिसका लिंक आप लोग को आई बटन में और इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और चेंज लॉग की अगर मैं बात करूँ तो इसमें MIUI 11 में आप लोगों को काफ़ी सारा चेंजेस भी मिलेगा। और MIUI 11 का जो चेंज लॉग का जो फीचर्स है इसकी रिगार्डिंग भी मैंने पहले भी एक वीडियो बना कर रखा हूँ, जिसका लिंक आप लोगों को आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक आप लोगों को मिल जाएगा। तो सवाल अभी ये है कि अगर आप लोग को अभी भी इसका Update Nahi Mila है तो फिर आप लोग को अभी क्या करना होगा। तो सिंपली आपके फ़ोन की सेटिंग्स पे जाना होगा, अबाउट फ़ोन में जाना होगा, सिस्टम अपडेट के अंदर जाना होगा, इंटरनेट कनेक्शन आप ऑन करके रखिएगा। इसके बाद आप लोग को थ्री लाइंस पे टैप करना है और यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि कोई भी चूज़ अपडेट पैकेज का अगर आप लोग को यहाँ पे फ़िलहाल ऑप्शन नहीं देखने को मिल रहा है तो सिंपली जो यहाँ पे टेन लिखा हुआ है इसके ऊपर आप लोग को फाइव टाइम्स टैप करना होगा। तो फाइव टाइम्स टैप करने के बाद additional update features are on इस तरीके का एक पॉपअप आएगा। इसके बाद जैसे आप लोग यहाँ पे थ्री लाइंस पे टैप करेंगे आप लोगों के सामने कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस आप अभी देख सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोगों को एक लिंक दिया हुआ है, वो आप लोगों को सिंपली डाउनलोड करना होगा आपके फ़ोन में और इंटरनल स्टोरेज के अंदर रखना होगा। इसके बाद चूज़ अपडेट पैकेज करना होगा और इसके बाद आप लोगों को सिंपली इंटरनल स्टोरेज सेलेक्ट करने के बाद वो फाइल सिंपली आप लोगों को टैप कर देना होगा और इसके बाद आपको आप लोगों को ओके पे डन कर देना होगा। ओके पे डन जैसे आप लोग करेंगे थोड़ा सा यहाँ पे समय लेगा, वेरीफाई होगा। इसके बाद फाइनली आप लोगों को ऑप्शन आ जाएगा कि अपडेट एंड रिबूट। तो जैसे आप लोग इस वाले ऑप्शन पे अपडेट एंड रिबूट पे टैप कर देंगे आपका फ़ोन फाइनली MIUI 11 के स्टेबल अपडेट में अपडेट हो जाएगा आपका फ़ोन। सो गाइस, आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। इसके रिगार्डिंग अगर आप लोगों के मन में और भी कुछ डाउट्स वगैरह है तो अपनी जी मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। और इसी तरीके का और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए आप इंडिया डिजिटल टच को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you.